रन की। तो लॉन्ग रन क्लास वो सिचुएशन होती है जहाँ पर कोई फिक्स वेरिएबल नहीं होता, सारे वेरिएबल चेंज होते हैं। जब सारे वेरिएबल चेंज होता है मतलब इसका मतलब रिटर्न टू स्केल की बात कर रहा है। रिटर्न टू स्केल का मतलब होता है कि पूरा पैमाना चेंज होता है, यानी कि producer can produce more goods, change the labour and capital both, यानी कि सारे वेरिएबल को चेंज कर सकता है। तो इसीलिए वहाँ पर कोई फिक्स वेरिएबल नहीं होता है। तो अब जब हम एल ए सी की बात करेंगे, लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट, तो शेप कैसे बनती है और उसको ड्राइव कैसे करते हैं, इस बात को समझ लेंगे आप। छोटी छोटी बातों को समझना है आपको, क्लियर तो है ही सारे कंसेप्ट, लेकिन इसको बेसिक तरीके से कैसे समझेंगे, ग्राफ को कैसे बताएँ, इसको इन्वेलप कर्व क्यों बोलते हैं, इसको एल शेप क्यों बनता है, इसके पीछे रीजन है। ठीक है, कुछ एजम्पन्स हम मान करके चलेंगे, बिना एजम्पशन के आप कह नहीं कह सकते हैं बनेगा, क्योंकि मॉडर्न इकोनॉमिस्ट जो हैं उन्होंने एल शेप नहीं बनाया, इन्होंने एल शेप बनाया। ठीक है, तो हम वहाँ पर डिस्कस में नहीं जा रहे हैं, सिंपल आपको बताना चाहते हैं कि long run average variable cost कैसे बनाते हैं। ठीक है, तो चलिए क्लास, सारी बातें गिवन है, आपको पता है, ग्राफ पहले बना देते हैं फिर आपको समझाते हैं। ठीक है, एक काम कीजिए, पहले आप पहले एल ए सी बड़ा सा बना दीजिए। ठीक है, एल ए सी बना दिया, बना दिया मैंने, दिख रहा होगा भाई, ज़्यादा गंदा नहीं रहा। ठीक है, ठीक है, चलो जाने देते हैं। ओके, यहाँ पर कॉस्ट लिया, प्रोडक्शन, प्रोडक्शन लिया, यहाँ पर हमने कॉस्ट लिया। ओके क्लास, आपको पता है कि L A C long short term में ए सी एम सी क्या होता है, पहले फॉलिंग होता है। ठीक है, जब ये फॉलिंग हो रहा होता है, एवरेज कॉस्ट फॉलिंग हो रहा होता है, तो देखो प्रोडक्शन क्या हो रहा है, प्रोडक्शन तो बढ़ रहा है। ठीक है, फिर ऊपर जाते हैं, देखो कॉस्ट बढ़ रही है लेकिन प्रोडक्शन बढ़ रहा है। तो इसको समझना है अच्छे तरह से। समझने के लिए सबसे पहले बात देखो कि मान चलो एक मार्केट है, एक, एक इंडस्ट्री है, एक इंडिविजुअल फर्म है, वो इस पॉइंट पर प्रोडक्शन कर रही है। ठीक है, ये शॉर्ट टर्म एवरेज कॉस्ट का है और इसकी शॉर्ट टर्म मार्जिनल कॉस्ट है, यानी कि इंडस्ट्री इतना प्रोडक्शन मार्केट में कर रही है। ठीक है, क्यू नॉट का प्रोडक्शन कर रही है, उसके पास ये प्रोडक्शन पॉइंट है और उसका सेटिस्फेक्शन है। ओके, थोड़े समय बाद उसने क्या किया कि मार्केट में और लगा कि और प्रोडक्शन करना चाहिए, तो लेबर कैपिटल दोनों चेंज किया, पूरा स्केल चेंज किया, एक नई फैक्ट्री, एक नई सेटअप कराया। क्यों करा? कुछ लगता है कि मार्केट में अभी हम प्रोडक्शन बढ़ रहा है तो हमें रिटर्न टू इंक्रीजिंग रिटर्न आ रहा है। तो जब इंक्रीजिंग रिटर्न कौन सी सिचुएशन होती है, इंक्रीजिंग रिटर्न फर्स्ट स्टेज होती है, याद करो लॉ वेरिएबल प्रोपोर्शन में। बोलेंगे सर आप तो वहाँ चले गए, देखो बताते हैं, कई सारे शॉर्ट टर्म मिला करके तो लॉन्ग रन बोलेंगे। भाई आज के दस साल पहले हमारी सिचुएशन क्या थी, तो कहने मतलब कि एक दस साल पहले की सिचुएशन पहले याद, पहला हमारा इतना प्रोडक्शन करता था, धीरे धीरे हमने क्या किया, लेबर कैपिटल दोनों बढ़ाया तो और प्रोडक्शन हुआ, तो और प्रोडक्शन हुआ। तो कहने मतलब कि शॉर्ट रन से कई शॉर्ट रन मिलाने के बाद ही हम लॉन्ग रन में जाते हैं।
तो पहले हम शॉर्ट रन को समझते हैं। तो अब मान चलो कि हमने और सेटअप बढ़ाया और इंडस्ट्री बढ़ाया और प्रोडक्शन किया, ठीक है, तो हमारा प्रोडक्शन इतना और हो गया, क्यू नॉट पे आ गए। इस केस में देखा कि हमारा जो शॉर्ट रन मार्जिनल कॉस्ट और शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट यहाँ पर आ गई, ई टू पे आ गई, यानी कि अब फैक्ट्री, अब इंडस्ट्री ई टू प्रोडक्शन कर रही है, लेबर कैपिटल और हायर कर लिया, प्रोडक्शन बढ़ा रही है, ठीक है। तीसरी कंडीशन में कि यहाँ पर आ गई, मान चलो class short run marginal cost है, ये शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट है, अब यहाँ पर प्रोडक्शन कर रही है, तो ये ऑप्टिमम पॉइंट है। अब बोलो इसको सर ऐसा कैसे हो रहा है, क्योंकि देखो धीरे धीरे क्या हो रहा है कि मार्केट में जब कोई फर्म इंडस्ट्री प्रोड्यूस एंट्री करती है तो उसका प्रोडक्शन कम होता है, लेकिन जैसे जैसे लेबर स्पेशलाइजेशन आता है, उसको टेक्निक, टूल टेक्निक नॉलेज होती है, मार्केटिंग नॉलेज होती है, तो प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती है, तो धीरे धीरे क्या होता है उसको प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, तो उसकी प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ती है। तो पर हेड, अ, जैसे जैसे एवरेज कॉस्ट, मार्जिनल कॉस्ट तो कम हो रही है, लेकिन टोटल प्रोडक्शन टीपी और एपी, एवरेज प्रोडक्टिविटी और मार्जिनल प्रोडक्टिविटी क्या होती है, बढ़ रही होती है। आपको पता है, अगर हम यहाँ पर टोटल प्रोडक्शन का ग्राफ दिखाएं तो लाभ वेरिएबल प्रोपोर्शन आपने पढ़ा होगा, तो उस केस में क्या हो रहा है कि जब कॉस्ट हमारी कम हो रही है तो प्रोडक्शन भी हमारा बढ़ रहा होता है, लेकिन इंक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा होता है, ठीक है। लेकिन कॉस्ट हमारा डिक्रीजिंग रेट से होता है तो प्रोड्यूसर क्या करता है, और ज़्यादा प्रोडक्शन करना शुरू कर देता है। तो यहाँ से इस सिचुएशन को बोलेंगे आप क्या, increasing return decreasing cost. Okay, अब इस पॉइंट पर इक्विलिब्रियम है। यहाँ पर क्या हुआ कि इसको बोलते हैं ऑप्टिमम पॉइंट। क्या बोलते हैं क्लास, ऑप्टिमम पॉइंट। ऑप्टिमम मतलब यहाँ के बाद उसकी जो कॉस्ट है वो मतलब बहुत मिनिमम हो गई है, यहाँ पर इसके बाद वो बढ़ना शुरू हो जाती है। तो इसके बाद अगर प्रोडक्शन बढ़ाएगा तो प्रोडक्शन बढ़ेगा, लेकिन डिक्रीजिंग रेट से बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि मार्केट में कंपटीशन नहीं क्या रहेगा, न्यू फर्में मार्केट में एंट्री करेंगी तो रॉ मटेरियल की कॉस्ट बढ़ जाएगी, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाएगी, मार्केट में कंपटीशन होगा, सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी, रेट उसके कम हो जाएगा, प्रॉफिटेबिलिटी कम हो जाएगी, कॉस्ट उधर रॉ मटेरियल की डिमांड बढ़ जाएगी, रेंट बढ़ जाएंगे, तो कॉस्ट क्या होगी, बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। तो मार्जिनल कॉस्ट और एवरेज कॉस्ट दोनों बढ़ना स्टार्ट हो जाते हैं, फिर भी अपना स्केल वो बढ़ाता जाता है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ, अब इंडस्ट्री जो है इस पॉइंट पर आ गई है एस ए सी पे, और ये एस एम सी है, तो इक्विलिब्रियम पॉइंट यहाँ हो गया, फोर हो गया, ठीक है। और इंडस्ट्री अपना सेटअप कर देती है तो short run marginal cost, short run average cost, equilibrium यहाँ हो गया, क्यू फोर है। तो बेसिकली मैं कहना क्या चाह रहा हूँ क्लास, कई सारे शॉर्ट रन मिला करके ही लॉन्ग रन बनता है। तो ये क्या है, ये शॉर्ट रन थी, ये शॉर्ट रन था, ये शॉर्ट रन था, शॉर्ट रन था, शॉर्ट रन था। अगर हम एल ए सी पहले ना बनाते तो हम अलग-अलग पॉइंट रखते। एल ए सी पहले हम ना बनाते, पहले सिर्फ अलग-अलग पॉइंट पे काम करते कि भाई मैं पहले यहाँ था, फिर यहाँ आ गया, फिर यहाँ आ गया, फिर यहाँ आ गया। तो अगर अब हम इन पॉइंटों को मिलाएंगे तो हमारा क्या निकलेगा, एल ए सी निकलेगा। तो long run average variable cost क्या हो रही है, धीरे धीरे कम हो रही है, फिर स्ट्रेन आते फिर वो बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। तो इसीलिए इसको बुलाता है इनवेलप कर्व। ठीक है, L A C, long run average variable cost, बहुत सारे एस ए सी का, बहुत सारे शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट का क्या होता है, जोड़ होता है, इक्वल होता है। और ये एक टाइम की बात नहीं कर रहा है, अगर मैं 2010 की बात कर रहा हूँ तो 2022 तक लेंगे, यानी कि 10 सालों का जो ट्रेंड देखेंगे वो होता है, किसी एक दिन की बात नहीं कर रही है। 2010, 2014, 2018 ऐसे कर तो कई सालों का एवरेज देखेंगे तो क्या होगा। ठीक है, क्लियर हुआ? ओके, तो ये था, ये तो था class long run average variable cost कैसे डिराइव करते हैं और उसको समझाने का तरीका।